Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। एंड बताना चाहूँगा गाइस आज को बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज हम React Router Dom के ऊपर देख रहे हैं एंड ये देखेंगे कि हमारे वेबसाइट में जो भी नेविगेशन का काम हो रहा है उसको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं अपने वेबसाइट पर, ठीक है। I really hope कि गाइस आपने कल के वीडियो को देखा होगा एंड आपको पता चल गया होगा कि थ्रू आउट दिस सीरीज हम क्या क्या क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। इसको मैं हंड्रेड परसेंट पे रख देता हूँ। तो गाइस आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अब हम ये जो नेविगेशन इसको कैसे टैकल कर सकते हैं। सो गाइस उसके लिए we are going to get React Router Dom, ठीक है। सिंपली एनपीएम पे मैं चल रहा हूँ एंड uh, बहुत ही ऑसम पैकेज आप देख सकते हो, वीकली डाउनलोड सिक्स मिलियन के ऊपर है। सिंपली इसको कॉपी करना है, मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने सिंपली uh, मैं यहाँ पे चला, कंट्रोल सी मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ, टर्मिनल मैंने ओपन की, सिंपली आपको पेस्ट कर देना है एंड डेट्स इट। इतना ज़्यादा सिंपल है एंड ये भी हार्डली कुछ एंड मतलब बोलते ही डाउनलोड हो जा रहा है। It's super fast and then again N P M start. And मैं आपको फिर से ये भी दिखाना चाहूँगा, एक सेकेंड, सॉरी हम इसमें एन पी एम स्टार्ट नहीं कर सकते बिकॉज ये थोड़ी एन पी एक्स के थ्रू मैंने क्रिएट किया था। It's your wait, so N P M run and then dev आपको लिखना पड़ेगा, ये अब आपका काम हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। एंड वंस अगेन गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा पैकेज डॉट जेसन फाइल पे जो React Router Dom का वर्जन मैं यूज़ कर रहा हूँ that is your six dot three dot zero. तो मेक श्योर करना ये बराबर रहे, ठीक है। All right, this is it, मेरा चलो काम इतना हो चुका है। सो, सबसे पहले अब हमें क्या करना है गाइस, देखिए सिंपल फंडा है कि अगर आपको React Router Dom इंस्टॉल करना है एंड अगर आपको नेविगेशन वाली फंक्शनैलिटी चाहिए देन किसी तरीके से आपके होल वेबसाइट पे वो जो रिएक्ट राउटर है वो अटैच होना चाहिए, राइट। तो वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए ऑलरेडी इसके ऊपर भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। It's super duper easy. So now हमें अपने यूआरएल को कनेक्ट करना है सबसे पहले तो। सो, मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a browser router, ठीक है, from React Router Dom. Then we have a routes, मैं यहाँ पे चलता हूँ रूट्स, क्योंकि मल्टीपल रूट्स है ना होम पेज के लिए, अबाउट के लिए, सर्विसेज के लिए। And then we have single, ये सिंगुलर वाला रूट, राउटर नहीं लिखना आपको, रूट लिखना है। सो, इन दोनों में बस डिफरेंस है कि इसमें एक S extra, it's a routes complete एक साथ, एंड ये रूट है, एक एक रूट हम डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो अभी जिस तरीके से हम होम अबाउट सर्विसेज दिखा रहे थे, अब हम उस तरीके से नहीं दिखा सकते। सो, अब हम क्या करेंगे गाइस, इन सबको मैं हटा रहा हूँ। सबसे पहले we need a browser router, ठीक है, ताकि यूआरएल को हम कनेक्ट कर सके। And then we have multiple routes, तो हम रूट्स बताएंगे कि ये सब अब हमारे रूट्स है। अब उसके अंदर इंडिविजुअल रूट को अब हम डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे सिंपली आपको पाथ मेंशन करना है, लाइक फर्स्ट टाइम ये मेरा होम पेज है एंड पहले हम Component एंड ऑल लिखते थे, बट नाउ सिंपली आपको एलिमेंट लिखना है। एंड यहाँ पे गाइस आप बहुत ईजिली ये जो आपका होम है उसको यहाँ पे टैकल कर सकते हो इस तरीके से। दिस इज इट, इतनी ईजिली गाइस आपका ये होम का रूट बन के ready. Copy paste paste paste, ठीक है, होम हो गया। यहाँ पे मैं चलता हूँ अबाउट, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ सर्विसेज, एंड ये Component का नाम डिट्टो वही देना जो आपने क्रिएट किया था यहाँ पे। ये देखो ये सर्विसेज कॉन्टैक्ट, यही नाम आपको यहाँ पे प्रॉपरली देना है और कुछ नहीं।
Contact, this is it, control S save कर रहा हूँ। एंड हाँ ऑब्वियसली अभी आपका हो जाएगा अबाउट, मतलब यूजर अगर यूआरएल पे लिखता है अबाउट तो वो इस अबाउट वाले Component पे रिडायरेक्ट हो जाएगा बेसिकली पेज पे। एंड then अगर उस लिखता है सर्विसेज लिखनी, only service is enough I guess. And यहाँ पे मैं चलता हूँ कॉन्टैक्ट, इस तरीके से कंट्रोल एस सेव। सो इतना लिखने मात्र से भी अगर आप देखोगे नाउ अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ ऑल राइट, ये आपका रन नहीं हो रहा है एंड दैट इज़ बिकॉज उसको वो मिल ही नहीं रहा है। लोकल होस्ट 51 समथिंग ना, 5173 ओवर हियर। तो मैं चलता हूँ, ये देखो गाइस मुझे होम पेज दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, अगर मैं लिखता हूँ अबाउट एंड बूम गाइस से मुझे अबाउट पेज आ गया। अगर मैं यहाँ पे चल के लिख देता हूँ, कैपिटल लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि हमने सिंपल पे रखा तो सर्विसेज का पेज आ गया। अगर मैं यहाँ पे चल के कॉन्टैक्ट करता हूँ तो एंड बूम गाइस से मुझे कॉन्टैक्ट का पेज आ गया। तो कितनी ईजिली एटलीस्ट अब यहाँ पे जो मैं यू नो थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। ऑल राइट गाइस, जो मेरा नॉर्मल है, अगर मैं यहाँ पे चल के अबाउट लिखता हूँ तो मुझे अबाउट आ रहा है। सो नाउ ये जो कोड है एंड ये जो कोड है both are almost same, it just कि यहाँ पे नेव बार है, हमारा ये कंटेंट है, Footer है, डेट्स वाई ऐसा दिख रहा है, एल्स वही है। बट जो हमारा नेविगेशन वाली जो फंक्शनैलिटी थी वो तो हमने गेट कर ली कितनी easily. And I know guys आप में से बहुतों ने एडमिन dashboard के ऊपर वीडियो की बहुत डिमांड की थी, तो मैं बताना चाहूँगा we have a wrap pixel, बहुत ऑसम वेबसाइट है गाइस, इसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। आप देख सकते हो इसमें बहुत सारे टेम्पलेट्स, बहुत सारे डिफरेंट लैंग्वेजेस के थ्रू बनाए गए, लाइक एंगुलर, बूटस्ट्रैप, रिएक्ट। अभी हम रिएक्ट देख रहे हैं तो हम रिएक्ट पे अगर आप जाओगे तो गाइस आपको इसमें फ्री एंड प्रीमियम दोनों मिलेंगे एंड आप फ्री में भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो। एंड आप देख सकते हो गाइस रिएक्ट के थ्रू बहुत कुछ, React with Bootstrap, React with Material Pro, ये देखिए गाइस बहुत सारे, आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। And the best part guys आपको यहाँ पे फ्री भी, आई मीन देखिए ये भी आपको फ्री में मिल रहा है, हम Preview कर सकते हैं, ये भी आपको फ्री में मिल रहा है, आप इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। अगर मैं लाइव Preview पे चलता हूँ तो गाइस आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ऑसम है ये। इतना भी अगर हम खुद से क्रिएट कर ले तो ये बहुत ही ज़्यादा ऑसम फीचर्स है। तो आप देखिए गाइस कितना ज़्यादा ऑसम है, सिर्फ इतना ही नहीं, इसको भी आप देख सकते हो लाइव Preview अगर हम चलते तो बहुत आप अमेजिंग, मतलब बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। तो गाइस एक बार इस वेबसाइट को जरूर चेकआउट कीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड लेट मी नो आपको ये वेबसाइट कैसा लगा। ऑल राइट, तो अब हम क्या करते हैं, जल्दी से हमारा ये जो नेव बार है एटलीस्ट उसको हम टैकल करते हैं, ठीक है, जितना हम कर सकते हैं। तो मैं कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड नाउ वो जो नेव बार है, आप एक चीज़ नोटिस करो, हमारा नेव बार एंड देन हमारा Footer कभी चेंज नहीं हो रहा, दे आर ऑलवेज देयर। मतलब इट डजेंट मैटर कि आप किस Component है, किस पेज पे विजिट करते हो। अबाउट, ये देखो, सॉरी हम तो अबाउट पे ही है, कॉन्टैक्ट पे ये देखिए फुट, आई मीन हमारा Footer अपनी जगह है, ये अपनी जगह। तो ये भी कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए source, right click, new folder, let's go with components, कंपोनेंट्स में चलता हूँ इस तरीके से। कंपोनेंट्स के अंदर we need two things, that is your header part, header dot J S, and then we need one more and that is our footer dot J S. ठीक है, स्पेलिंग सही लिख दीजिए आप, बाकी तो कुछ नहीं। Footer, footer dot J S, this is it. तो ये जो मेरा हेडर है इस पर मैं React arrow function component with export header and then ये जो मेरा Footer है React arrow function component with export my footer. Perfect, इतना मेरा हेडर एंड Footer हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको हटा रहा हूँ, ऐप पे चल रहा हूँ। अब देखो गाइस, ये जो रूट है मैं यहाँ पे क्या करूँगा, रूट्स अपनी जगह परफेक्ट है, but I need my header part. तो ये देखो guys, we have our header, this is it. तो अब इससे होगा ये कि रूट सब अपनी जगह परफेक्ट है, लेकिन हेडर ऑलवेज टॉप पे प्रेजेंट रहेगा। एंड उसी तरीके से मेरा ये जो Footer है वो ऑलवेज अपनी जगह पे प्रेजेंट रहेगा। तो यही कितना बेस्ट है, एल्स हमें हर एक पेज में जाके हेडर को पहले टॉप पे ऐड करो, Footer को बॉटम पे, बट now header already सिर्फ और सिर्फ ऐप डॉट जेएस फाइल पे रहेगा। बाकी मेरे ये होम अबाउट कॉन्टैक्ट को लेना देना ही नहीं है। अब मतलब जो Footer किधर होगा, बॉटम में मैंने ऐड किया कि नहीं, नैव बार हेडर पे नैव बार है या नहीं, वो सब टेंशन नहीं है। ऑलरेडी ये हमारा इस तरीके से काम हो चुका है। अब मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो अब आप देखोगे यहाँ पे आप मज़ा आ जाएगा। एंड सी, एक सेकेंड मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमें यहाँ पे एरर दिखा रहा है। And if you are using J S X, make sure to name the file with the dot J S X और T S X extension. All right guys, मैं आपको ये बाद में बताऊंगा, बट जो भी हो अभी हम इसको जे एक्स नहीं जे एस एक्स रखना पड़ेगा अगर आप वीट से यूज़ कर रहे हो तो। बट आगे जाके मैं आपको सब बता दूंगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। सो कंट्रोल एस सेव कीजिएगा। इस अगर आप देखोगे now there will be no more error. मैं अगर बैक चलता हूँ, so guys we have this services, control S save करो and boom guys, this is what मैं आपको दिखा रहा था। We have a header, services and footer. अगर कुछ भी नहीं होगा, लाइक हमारा सिंपल, आई मीन जो सिंपल होम पेज है तब भी हेडर है, होम है एंड देन Footer है। अगर मैं चलता हूँ यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे, तो गाइस अब आप देखोगे we have a contact. And उसी तरीके से अब मैं चलता हूँ अबाउट पे, तो आप देखोगे अबाउट। तो अब आपको पता चल गया हेडर अपनी जगह फिक्स है, Footer अपनी जगह फिक्स है, खाली बीच का जो कंटेंट है वो चेंज हो रहा है। तो नाउ कितनी ईजिली अब हम हमारा जो कोड है उसको कितने ऑसम तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, so guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा एंड फंडा आपको पता चल गया होगा कि हमारे वेबसाइट पे ये जो हेडर है एंड देन ये जो Footer है ऑलवेज सेम कैसे है। तो गाइस कैसा लगा ये था ना बहुत ही ज़्यादा ऑसम। ऑल राइट गाइस, तो अब हम हमारा जो नैव बार है उस पर थोड़ा वर्क कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है guys, we have our logo and then ये चार डेटा है, मेन्यू है और कुछ नहीं है, सिंपल। ठीक है, तो गाइस सिंपली ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है इन सबको मैं हटा रहा हूँ यहाँ से। ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपल हेडर पे, परफेक्ट।
ऑल राइट, जब हम स्टाइल Component करेंगे तो ये थोड़ा चेंज हो जाएगा। अभी फिलहाल इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। And then we need a nav link component. Simple हमारा जो React Router Dom हमें ये प्रोवाइड कर रहा है, तो गाइस बहुत ज़्यादा मजा आएगा। एंड लैम्प आई मीन ये जो नैव लिंक है ये वो एक ऐसा Component है जिस पे अगर आप किसी भी चीज़ को क्लिक करते हो तो वो पेज को रिफ्रेश नहीं करता है। तो जब भी कोई हमारे लोगो पे करेगा क्लिक तो हमें हमारे होम पेज पे चलना है। This is it. तो बेसिकली ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है, अगर सपोज अभी कॉम है कॉन्टैक्ट पे इस पर क्लिक करते हैं, आप देखोगे मैं होम पेज पे आ जाता हूँ। तो ये वही है। एंड मुझे चाहिए इमेज, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ सोर्स में dot forward slash we have images forward slash logo dot P N G, ठीक है, logo dot P N G. This is it, इतना ही आपको लिखना था। एंड ऑल्ट पे आप लोगो लिख दीजिए खाली, बाकी इतना कुछ वो नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे चलते हैं एंड बूम गाइस, सी अब आप देखोगे आ, मुझे एरर आ रहा है। एंड I think वो एरर नेवलिंक के कारण आ रहा है क्या? Nav link is not defined, perfect. <laughs> Nav link को हमने डिफाइन नहीं की। So guys let's go and define the nav link from obviously React Router Dom. So we have a React Router Dom. तो एटलीस्ट इतना लिखने मात्र से एंड बूम गाइस, ये अब बिल्कुल एरर नहीं आने वाला है। अब देख सकते हो मुझे मेरा लोगो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से। हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ। स्टाइल हम कल के वीडियो में देखेंगे, लेकिन लोगो इस तरीके से आ चुका है। एंड मैंने ऑलरेडी आपको दिखाया कि गाइस हमारे पब्लिक फोल्डर के अंदर आई मैंने एक इमेजेस करके फोल्डर क्रिएट किया एंड then लोगो, तो उसको मैं डायरेक्टली इस तरीके से एक्सेस कर सकता हूँ बाय डिफॉल्ट, ठीक है। एंड नाउ ये जो चार डेटा है, आई मीन ये जो चार मेन्यू है, इसको गाइस मैं डायरेक्टली यहीं पर ही नहीं रखने वाला, because React is all about your component. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक अलग सा इसके लिए एक मैं क्रिएट करना चाहूँगा, नैप करके एक Component होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ नैप करके एक component, perfect, this is it, ठीक है। एंड दिस इज इट। अब ये जो मेरा नैप करके Component होगा तो ऑब्वियसली मुझे क्रिएट तो करना पड़ेगा Component, तो हटा रहा हूँ। ये देखो Components है यहाँ पे, राइट क्लिक, ठीक है गाइस। एंड मैं एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ जिसका नाम है नैप डॉट जे एस एक्स। मैंने कुछ तो और ही लिख दिया, इसका रीनेम कर देता हूँ मैं यहाँ पे चल के जे एक्स एक्स, ठीक है, परफेक्ट। तो इतना मेरा काम हो चुका है। And I think guys it will be better अगर हम इसको नैप के बदले नैप बार ही लिख दे, right. This is it. So React arrow function, sorry not over here, over here, इसको हटा दे रहा हूँ साइड से, जूम कर देता हूँ। React arrow function, all right, perfect. तो कंट्रोल एस सेव कर दे रहा हूँ। इतना लिखने मात्र से अब मुझे हेडर पे चलना पड़ेगा। अब यहाँ पे भी जो मैंने नैब लिखा है इसको मैं कर देता हूँ नैब बार, एंड इसको मैं कर लेता हूँ इंपोर्ट इस तरीके से, सिंपल, ठीक है। तो आप देख सकते हो इंपोर्ट भी वो हो चुका है। तो मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो वी गाइस आप देख सकते हो हमें नैब बार यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए नैब बार, ठीक है, कितनी ईजिली मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा नैब बार वाले सेक्शन पे, सिंपल। एंड गाइस अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इन सबको मैं हटा रहा हूँ।
इस तरीके से। एंड मैं यहाँ पे एक नैब, फिलहाल मैं सिर्फ एक नैब लूँगा, कल के दिन इसको मैं स्टाइल करके चेंज करने वाला हूँ। एंड then guys मैं एक डिव यूज़ करने वाला हूँ। ये जो डिव होगा ये अभी आपको थोड़ा बाद में पता चलेगा कि ये डिव मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ। फिलहाल इसको मैं एक क्लास नेम दे के रखना चाहूँगा and that is menu icon करके, ठीक है। मेन्यू आइकन को शो करना है या नहीं उसके लिए वो उसको एज इट इज़ रखो। मैं एक यूएल यूज़ कर रहा हूँ, डॉट एक क्लास नाम दे देता हूँ नेब बार हाइफन लिस्ट इस तरीके से, एंड दिस इज इट, ठीक है, परफेक्ट। इसके अंदर एक एल आई यूज़ करूँगा, उस एल आई के अंदर we have a nav link, ठीक है गाइस, नैब लिंक होगा क्योंकि नैब लिंक के थ्रू ही तो सब कुछ होता है, राइट। तो मैं यहाँ पे चल रहा हूँ फॉरवर्ड स्लैश, जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा तो इस पर्टिकुलर पेज पे चला जाएगा एंड वो पेज क्या होगा, होम, दैट्स इट, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, इसी को मैं कॉपी करता हूँ, paste paste and then paste. So यहाँ पे मैं चलता हूँ, लिख देता हूँ अबाउट एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से अबाउट, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से सर्विस, ये तो हो जाएगा यहाँ से फिर आपका सर्विसेज, ठीक है, ऑल राइट। एंड यहाँ पे जब भी कोई कॉन्टैक्ट पे करेगा क्लिक तो वो रिडायरेक्ट हो जाएगा हमारे कॉन्टैक्ट वाले पेज पे, कॉन्टैक्ट, दिस इज इट. तो ये यहाँ पे आप कुछ भी नाम लिख सकते हो, जस्ट कि इस पे जो भी क्लिक करेगा वो इस पर्टिकुलर यूआरएल जो कि ऑलरेडी हमने सेट कर चुका है you know, वो वहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो इतना लिखने मात्र से गाइस अगर आप देखोगे तो अगेन वो जो नैब लिंक है उसको मुझे इंपोर्ट करना जरूरी है, ठीक है। सो मैं चलता हूँ यहाँ पे इस तरीके से नैब लिंक फ्रॉम अब जो ये React Router Dom है वहाँ पे कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। तो अब आप देखोगे परफेक्ट आ चुका है। ये देखो अबाउट पे क्लिक करूंगा तो गाइस ये अबाउट हो जाता है, ध्यान से देखना ये अबाउट हो जाएगा। सर्विसेज पे क्लिक करने पे ये सर्विसेज, कॉन्टैक्ट पे ये कॉन्टैक्ट, सर्विसेज, अबाउट, होम, देखो मतलब मेरा ये सब कुछ एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, तो हमें बिल्कुल टेंशन नहीं है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। अब हम कल के वीडियो में स्टाइल Component क्या होता है, उसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, वो अब हम कल के वीडियो में देखते हैं। एंड ये जो कुछ दिखाई दे रहा है वो कल के वीडियो में आपका बन जाएगा। तो आज का वीडियो का हमारा मेन मोटिव ये था कि आप React Router Dom का कैसे यूज कर सकते हो। एंड जो एक फंक्शनैलिटी हमें चाहिए थी कि टॉप पे करने पे भी देखो अबाउट, सर्विसेज, कॉन्टैक्ट सब कुछ हमारा काम हो चुका है। एंड जो हमारा पेज है वो भी अपडेट हो रहा है बिना पेज को रिफ्रेश करे। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड वंस अगेन ये जो Wrap Pixel वाला जो एक वेबसाइट है जरूर चेकआउट कीजिएगा, फ्री स्निपेट्स। एंड अगर आपको लगता है कि नहीं यार अपग्रेडेड करना मुझे बहुत ज़्यादा जरूरी, तो आप इसको जरूर चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, तो अब हम कल के वीडियो में जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं हमारा जो स्टाइल Component है फाइनली उसको एक्टिवेट करने वाले हैं। एंड ये जो कुछ भी हमारा पेज का जो स्ट्रक्चर है, प्री डिफाइंड जो थीम्स है एंड ऑल है, वो सब कुछ हम कल के वीडियो में सेट करेंगे। एंड कल का वीडियो आप मिस नहीं कर सकते क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। दिस इज इट गाइस, आज इस वीडियो के लिए इतने। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। And let me tell you for complete source code एकदम फ्री में एकदम अर्ली एक्सेस के लिए then please check out this join button. बहुत सारे perks रिवॉर्ड्स आपको मिलने वाला, प्रीमियम डिस्कॉर्ड सर्वर का चैट, I mean बहुत कुछ मजा आएगा आपको, जरूर चेकआउट कीजिएगा, free emojis and all. And guys अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है 1 मिलियन सब्सक्राइबर। सो गाइस अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। एंड Source Code में बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करो ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो, तो मैं भी चाहूँगा गाइस आप प्लीज़ उसके बदले चैनल सब्सक्राइब कर दोगे, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। सो गाइस जब आप करोगे सब्सक्राइब तो राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys thank you so much, take care.